अथास्टमों अध्यायः गर्भ में परिच्छित की रच्छा, कुंती की द्वारा भगवान की इस्तुती और युधिष्टिर का सोक। सूतु आच अथते संपरेतानाम स्वाना मुदक इच्छताम दातुम सक्रिष्डा गंगायाम पुरस्कृत्य ययुह इस्त्रिय है। सूत जी कहते हैं इसके बात पांडो स्री किष्ट के साथ जलांजल के इच्छुप मरे हुए स्वजनों का तरपन करने के लिए इस्त्रियों को आगे करके गंगा तटपर गए। वहाँ उन सबने मृत बंधों को जल दान दिया और उनके गुडों का अस्परण करके बहुत बिलाब किया तद ननंतर भगवान के चरण कमलों की धोली से पवित्र गंगा जल में पुनह अस्नान किया। वहाँ अपने भाईयों के साथ कुरूपती महाराज उधिष्ठिर धृतराष्ट पुत्र सोक से ब्याकुल गांधारी कुंती और द्रौपदी सब बैठ कर मरे हुए स्वजनों के लिए सोक करने लगे। भगवान स्री किष्णे धौम में आदी मुनियों के साथ उनको सांतुना दी और समझाया कि संसार के सभी प्राणी काल के अधीन हैं मौत से किसी को कोई बचा नहीं सकता। इस प्रकार भगवान स्री किष्णे अजार सर्वाना राज द्रौपदी के केसों का आसपर्स करने से जिनकी आयुचिन हो गई थी उन दुष्ट राजाओं का वद कराया। साथ हे युधिष्ठिर के द्वारा उत्तम सामाग्रियों से तथा पुरोहितों से तीन असुमेथ यग कराये। इस प्रकार युधिष्ठिर के पवित्रियस पो सव यग करने वाले इंद्र के यस की तरह सब और फैला दिया। इसके बार भगवान स्रेकिष्ण ने वहां से जाने का विचार किया। उन्होंने इसके लिए पांडों से विदाली और व्यास आदी ब्राम्रों का सतकार किया। उन्होंने भी भगवान का बड़ा ही सम्मान किया। तद्ननंतर सात्तिक और उद्धों के साथ द्वार का जाने के लिए वे रत पर सवार हुए। उसी समय उन्होंने देखा कि उत्तरा भैसे बिवल होकर सामने से दवडी चली आ रही है। उत्तरा ने कहा देवाधि देव जगदीस्वर आप महायोगी हैं। आप मेरी रच्छा केजिए रच्छा केजिए। आपके अतरिक्त इस लोक में मुझे अभय देने वाला और कोई नहीं है। क्योंकि यहां सभी परसपर एक दूसरे की मृत्य के निमित बन रहे हैं। प्रभो आप सर्व सक्तिमान हैं। यह दहकते हुए लोहे का बाड मेरी ओर दवडा आ रहा है। स्वामिन यह मुझे भले ही जला डाले परंत मेरे गर्व को नष्ट ना करे। ऐसी क्रिपा केजिए। सूद जी कहते हैं भक्त वत्सल भगवान स्री क्रिश्ण उसकी बात सुनते ही जान गए कि अस्वत थामाने पांडों के वन्स को निर्वीच करने के लिए अन्हास्त्र का प्रियोग किया है। सौनक जी उसी समय पांडों ने भी देखा कि जलते हुए पांच बांड हमारी ओर आ रहे हैं। इसलिए उन्होंने भी अपने अपने अस्त्र उठा लिए। सर्व सक्तिमान भगवान स्रे कृष्णे अपने अनन्य प्रेमियों पर सरणागद भक्तों पर बहुत बड़ी बिपत्य आई जान कर अपने निज अस्त्र सुदर्शन चक्र से उन निज जनों की रच्छा की। योगेश्वर स्री किष्ण समस्त प्राणियों के हिर्दय में बिराजमान आत्मा हैं उन्होंने उत्तरा के गर्व को पांडों की वंस परंपरा चलाने के लिए अपनी माया के कवस से ढख दिया। सवनक जी यद्यपि ब्रह्मास्त्र अमोग है और उसके निवारण का कोई उपाय भी नहीं हैं फिर भी भगवान स्री किष्ण के तेज के सामने आकर वह सांत हो गया। यह कोई आश्चर की बात नहीं समझनी चाहिए क्योंकि भगवान तो सरवा आश्चर में हैं वे ही अपनी निज सक्ति माया से स्वयम अजन्मा होकर भी इस संसार के स्रिष्ट रच्छा और संगार करते हैं। जब भगवान स्री किष्ण जाने लगे तब ब्रम्हास्त्र की ज्वाला से मुक्त अपने पुत्रों के और द्रौबदी के साथ सती कुंती ने भगवान स्री किष्ण के इस प्रकारिस्तुद की। कुंती ने कहा आप समस्त जीवों के बाहर और भीतर एक रस इस्थित हैं। फिर भी इंद्रियों और व्रित्तियों से देखे नहीं जाते क्योंकि आप प्रकृत से परे आदिपुरुस परमेश्वर हैं। मैं आपको नमस्कार करती हूं। इंद्रियों से जो कुछ जाना जाता है उसकी तह में आप वित्मान रहते हैं और अपनी ही माया के परदे से अपने को ढखे रहते हैं। मैं अबोध नारी आप अविनासी पुरसोत्तम को भला कैसे जान सकती हूं। जैसे मूर लोग दूसरा भेजधारन किये हुए नट को प्रत्यच देख कर भी नहीं पहचान सकते। वैसे ही आप देखते हुए भी नहीं देखते। आप सुद्ध हिर्दय वाले विचार सील जीवन मुक्त परमहंसों के हिर्दय में अपनी प्रेम मैई भक्ति का स्रिजन करने के लिए और तील्ड हुए हैं। फिर हम अल्प बुद्ध इस्त्रियां आपको कैसे भचान सकती हैं। आप स्री किश्र वासुदेव देव की नंदन नंद गोट के लाडले लाल गोविंद को हमारा बारंबार प्रडाम है। जिनकी नाप से ब्रह्महा का जनमस्थान कमल प्रकट हुआ है जो सुन्दर कमलों की माला धारन करते हैं। जिनके नेत्र कमल के समान विसाल और कूमल हैं। जिनके चर्ण कमलों में कमल का चिन है। श्री किश्र ऐसे आपको मेरा बार बार नमस्कार है। रिसी केस जैसे आपने दुष्ट कंस की द्वारा कैत की हुई और चिरकाल से सोग ग्रस्त देवकी की रच्छा की थी। वैसे ही पुत्रों के साथ मेरी भी आपने बार बार विपत्तियों से रच्छा की है। आप ही हमारे स्वामी हैं। आप सर्व सक्तिमान हैं। स्रेकिष्ड कहा तक गिनाओं विश से लाच्छा गरी की भयानक आग से, हिडिंब आदिर आख्छसों के दृष्ट से, दुष्टों की दूथ सभा से, वनवास के विपत्तियों से, और अनेग बार के युद्धों में, अनेग महारतियों के सस्त्रास्त्रों से, और अभी इस अस्वत्थामा के ब्रह्मात्य से भी आपने ही हमारी रच्छा की है। क्योंकि विपत्यों में ही नििश्चित ुरूप से आप के दर्शन हुआ करते हैं और आप के दर्शन हो जाने पर फिर जन्मिर्त्य के चक्कर में नहीं जाना पड़ता। उंचे कुल में जन्म एस्वर बिद्या और संपत्य के कारण जिसका घमन्ड बढ़ रहा है वह मनुस्य तो आपका नाम भी नहीं ले सकता क्योंकि आप तो उन लोगों को दर्शन देते हैं जो अकिंचन हैं आप निर्धनों के परमधन हैं माया का प्रपंच आपका अस्पर्स भी नहीं कर सकता आप अपने आप में ही बिहार करने वाले परमसांत सुरूप हैं आप हे कैवल्ल मोच्च के अधिपति हैं आपको मैं बार बार नमस्कार करती हूँ मैं आपको अनादी, अनन्त, सरुप्यापक, सबके नियंता काल रूप परमिश्वर समस्ती हूँ संसार के समस्त पदार्थ और प्राणी आपस में टकरा कर विसंता के कारण परस पर विरुद्ध हो रहे हैं परन्तु आप सब में समान रूप से विचर रहे हैं भगवन आप जब मनुस्यों की सी लीला करते हैं तब आप क्या करना चाहते हैं यह कोई नहीं जानता आपका कभी कोई नाप्री है और नाप्री आपके संबंध में लोगों की बुद्धी बिसम हुआ करती है आप बिस्व के आत्मा हैं बिस्व रूप हैं ना आप जन्म लेते हैं और ना कर्म ही करते हैं फिर भी पसु, पच्छी, मनुस्य, रिसी, जलचर आद में आप जन्म लेते हैं और उन योनियों के अनरूप दिब्विकर्म भी करते हैं यह आपकी लीला ही तो है जब बच्पन में आपने दूद की मटकी फोड़ कर यसोदा मया को खिजा दिया था और उन्होंने आपको बाधने के लिए हाथ में रस्सी ली थी तब आपकी आँखों में आसुछ लगाये थे काजल कापोलों पर बह चला था नेत्र चंचल हो रहे थे और भै की भावना से आपने अपने मुक को नीचे की उर जुका लिया था आपकी उस दसा का लेला छब का ध्यान करके मैं मोहित हो जाती हूँ भला जिससे भै भी भै मानता है उसकी यह दसा आपने अजन्मा होकर भी जन्म क्यों लिया है इसका कारण बतलाते हुए कोई कोई महापुरुस यह कहते हैं कि जैसे मलया चल की कीर्थिका अबिस्तार करने के लिए उसमें चंदन प्रकट होता है वैसे ही अपने प्रीभक्त पूर्ण इसलोक राजा यदु की कीर्थिका अबिस्तार करने के लिए ही आपने उनके वंस में अवतार ग्रहन किया है दूसरे लोग यों कहते हैं कि वसुदेव और देवकी ने पूरुजन में सुत्पा और प्रिष्ण के रूप में आप से यही वर्दान प्राप्त किया था इसलिए आप अजनमा होते हुए भी जगत के कल्यान और दैतियों के नास के लिए उनके पुत्र बनी हैं कुछ और लोग यों कहते हैं कि यह पृत्वी दैतियों के अत्यंत भार से समुद्र में डूपते हुए जहाज की तरह डगमगा रही थी पीडित हो रही थी तब ब्रम्हा की प्रार्थना से उसका भार उतारने के लिए ही आप प्रकट हुए कोई महापुरुस यों कहते हैं कि जो लोग इस संसार में अज्ञान, कामना और कर्मों के बंधन में जकड़े हुए पीडित हो रहे हैं उन लोगों के लिए स्रमण और अस्मरण करने योग्य लेला करने के विचार से ही आपने अवतार ग्रहन किया है भक्त जन बार बार आपके चरित्र का स्रमण, गान, कीर्तन एवं अस्मरण करके आनंदित होते रहते हैं वे ही अविलंब आपके उस चरन कमल का दर्शन कर पाते हैं जो जन्मरण के प्रवाह को सदा के लिए रोग देता है भक्त वांचा कल्पतरू प्रभो क्या अब आप अपने आस्रित और संबंधी हम लोगों को छोड़ कर जाना चाते हैं आप जानते हैं कि आपके चरन कमलों के अतरिक्त हमें और किसी का सहारा नहीं है प्रित्वी के राजाओं के तो हम योही बिरोधी हो गए हैं जैसे जीव के बिना इंद्रियां सक्त हीन हो जाती हैं वैसे ही आपके दर्सन बिना यदिवन्सियों के और हमारे पुत्रपांड़ों के नाम तथा रूप का अस्तुत ही क्या रह जाता है गदाधर आपके विलच्छ चरण चिन्हों से चिन्हित यह कुर जांगल देश की भूम आज जैसी सोभाय मान हो रही है वैसी आपके चले जाने के बाद ना रहेगी आपकी द्रिष्ट के प्रभाव से ही यह देश पकी हुई फसल तथा लथा बृच्छों से सम्रिद्ध हो रहा है ये वन परवत नदी और समुद्र भी आपकी द्रिष्ट से ही बृध्ध को प्राप्त हो रहे हैं आप विश्ट के स्वामी हैं विश्ट के आत्मा हैं और विश्वरूप हैं यदुबंसियों और पांड़ों में मेरी बड़ी ममता हो गई है आप कृपा करके स्वजनों के साथ जोड़े हुए इस इस नेह की दिनफासी को काट दीजिए स्रे क्रिश्ट जैसे गंगा की अखंड धारा समुद्र में गिर्ती रहती है वैसे ही मेरी बुद्ध किसी दूसरी ओर ना जाकर आप से हे निरंतर प्रेम करती रहे स्रे क्रिश्ट अर्जुन के प्यारे सखा यदुबन सिरो मले आप प्रित्वी के भार रूप राजवेश धारी दैत्यों को जलाने के लिए अगनी स्वरूप है आपकी स्थक्ति अनन्त है गोविंद आपका यह अवतार गोव ब्राम्हण और देवताओं का दुख मिटाने के लिए ही है योगेश्वर चराचर के गुरू भगवन मैं आपको नमस्कार करती हूँ सूत जी कहते हैं इस प्रकार कुंती ने बड़े मधुर सब्दों में भगवान की अधिकांस लेलाओं का वरलन किया यह सब सुनकर भगवान स्रेकिष्ड अपनी माया से उसे मोहित करते हुए से मंद मंद मुस्कुराने लगे उन्होंने कुंती से कह दिया अच्छा ठीक है और रत के अस्थान से वे हस्तिनापुर लोट आये वहां कुंती और सुभद्रा आदि देवियों से बिदा लेकर जब वे जाने लगे तब राजा युधिष्ठिर ने बड़े प्रेम से उन्हें रोक लिया राजा युधिष्ठिर को अपने भाई बंधूं के मारे जाने का बड़ा सोक हो रहा था भगवान की लीला का मर्म जानने वाले ब्यास आदि महर्सियों ने और स्वयम अद्भुत चरित्र करने वाले भगवान स्री किष्णे भी अने को दिहास कहकर उन्हें समझाने की बहुत चेश्टा की परंतु उन्हें सांतोना ना मिली उनका सोक ना मिटा सावना कादिरिसियों धर्म पुत्र राजा इधिस्ठिर को अपने स्वजनों के वत से बड़ी चिंता हुई वे आविवेक युक्त चित से इसनेह और मोह के वस में होकर कहने लगे भला मुझ दुरात्मा के हिर्दय में बद्ध मूल हुए इस अज्ञान को तो देखो मैंने सियार कुत्तों के आहार इस अनात्मा सरीर के लिए अनेक अच्छोडी सेना का नास कर डाला एक अच्छोडी का अर्थ यहां पे दिया गया है 21,870 रत और 21,870 हाथी एक लाख नौ हजार तीन सो पचास पैदल और 65,600 घुल सवार इतनी सेना को अच्छोडी कहते हैं मैंने, बालक, ब्राम्हड, संबंधी, मित्र, चाचा, ताउ, भाई बंधु और गुर्जनों से द्रोह किया है करोणों भरसों से भी नरक से मेरा चुटकारा नहीं हो सकता यद्यपी सास्त्र का वचन है कि राजा यदि प्रजा का पालन करने के लिए धर्म युद्ध में सत्रों को मारे तो उसे पाप नहीं लगता फिर भी इस से मुझे संतोस नहीं होता इस्त्रियों के पति और भाई बंधुओं को मारने से उनका मेरे द्वारा यहां जो अपराध हुआ है उसका मैं ग्रहस्थो चित यग्यादिकों के द्वारा मार्जन करने में समर्थ नहीं हूँ जैसे कीचर से गंदला जल स्वच नहीं किया जा सकता मदिर्या से मदिर्या की आप वित्ता नहीं मिटाई जा सकती वैसे ही बहुस से हिंसा बहुल यग्यों के द्वारा एक भी प्राणी की हत्या का प्राश्चित नहीं किया जा सकता इत स्री मदभाग्वते महापुराणे पारम हंस्याम सैहितायाम प्रथमस्कंधे कुंती इस्तुतिर युधिष्ठिर अनुतापो नामस्टमो अध्यायः स्री राधा वल्लवलाल की जै